हम बच्ची का न्याय मांगते हैं, नहीं किसी से भीख मांगते। इंकलाब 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 इंकलाब, जिंदाबाद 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 जिंदाबाद। दीपक चौरसिया मुर्दाबाद मुर्दाबाद मुर्दाबाद।
ये प्रदर्शन क्यों हो रहा है मैम, क्या मामला है?
ये जो प्रदर्शन है ये एक बहुत ही रसूखदार और बहुत ही famous TV journalist Deepak Chaurasia के खिलाफ है, जिनके ऊपर बहुत ही संगीन मामला है, पॉक्सो का मामला है। ये 2013 का मामला है और उस पर कोर्ट ने संज्ञान लिया है। एक ऐसे अपनी सस्ती टीआरपी को लेने के लिए उसने एक बच्ची की अस्मिता को तार तार किया। उसने ये दिखाया कि उस बच्ची के जो माँ बाप हैं वो उसका देह का व्यापार करते हैं। ऑन एयर चैनल पे प्राइम टाइम पर दिखाया गया, सिर्फ और सिर्फ अपनी टीआरपी को हासिल करने के लिए। मेरा आप लोगों से जो इस आवाज़ को बुलंद कर रहे हैं उनसे एक प्रश्न है। इस सच्चाई के मंच पे खड़े होकर मैं एक प्रश्न करना चाहती हूँ कि अगर कोई भी व्यक्ति अपनी टीआरपी के लिए अगर देश की महिलाओं को, बेटियों की इज्जत को इस तरह से तार तार करेगा तो क्या इस देश की सरकार, इस देश का पुलिस, इस देश की और जो संस्थान हैं वो सब चुप रहेंगे? क्योंकि जो मामला है वो एक रसूखदार और एक फेमस टीवी जर्नलिस्ट के खिलाफ है, क्या हम सब चुप हो जाएंगे? उसको ये दिखाया गया कि उसके माँ बाप जो हैं वो उसके देह का व्यापार कराते हैं और वो जो है इससे उसकी कमाई का साधन है। एक बहुत ही विख्यात संत को बदनाम करने के लिए उस लड़की का यूज किया गया, उसका चरित्र जो है हनन किया गया। तो मेरा प्रश्न सिर्फ इतना है कि आज जब ये मामला सुप्रीम कोर्ट में जा रहा है, आज ये मामला चंडीगढ़ हाई कोर्ट से दोबारा खुला है, पुलिस को बहुत सारे पैसे खिलाकर, बहुत सारे अपना जनतंत्र का अपना प्रेशर दिखाकर और वकीलों का और जिसे कहते हैं मंत्रियों का दबाव बनाकर एक बार सेशन कोर्ट से मामले को बंद करवाया गया। लेकिन इस बच्चे के परिवार ने हार नहीं मानी और उसने माना कि अगर गलत हुआ है तो हम उसके खिलाफ आवाज़ उठाएंगे। रीओपन कराया गया चंडीगढ़ हाई कोर्ट से, प्रोटेस्ट पिटीशन दायर किया। हम जैसे कुछ एनजीओ हैं जो उसकी मदद में आए हैं, क्योंकि ये तो मानना पड़ेगा कि जब सामने वाली पार्टी इंडिया न्यूज़, न्यूज़ 24 और न्यूज़ नेशन हो तो लड़ाई बहुत मुश्किल हो जाती है। लेकिन जो ये देश है इसमें ज़रूर सच्चाई मिलेगी, ऐसा विश्वास है। और रीओपन हुआ मामला, और इतना ही नहीं, रीओपन होने के बाद इंक्वायरी के ऑर्डर हुए, स्टेटस रिपोर्ट पुलिस से मांगी गई, पर पुलिस ने बहुत ही चालाकी से दीपक चौरसिया का नाम जो था चार्जशीट में से हटा दिया गया। हमारी एनजीओ ने फिर से आवाज़ उठाई और फिर से बताया कि जब उसकी एक को एंकर, उसकी नीचे वाली एंकर चित्रा त्रिपाठी का नाम है, तो जो उस चैनल का को एडिटर है दीपक चौरसिया, उसका नाम आप कैसे हटा सकते हैं? तो पुलिस ने ये क्लेम किया कि जब जो सामने वाली पार्टी है वो बहुत रसूखदार है, बहुत पावरफुल आदमी है, तो अगर उसका नाम डाला गया तो लॉ एंड ऑर्डर को संभालने में मुश्किल हो जाएगी। ये एक बहुत ही मौखिकता का विषय है कि आज पुलिस हमारी डेमोक्रेटिक कंट्री में होते हुए ये बोल रही है कि अगर मैंने एक अच्छे रसूखदार व्यक्ति को गिरफ्तार किया तो हमारे को लॉ एंड ऑर्डर जो है मुश्किल हो जाएगा। परंतु ये सत्य की जीत हुई और एडिशनल सप्लीमेंट्री चार्जशीट दाखिल हुई और दीपक चौरसिया का नाम जो है फिर से ऐड हुआ।
आपने संत का नाम लिए तो क्या है पूरा थोड़ा डिटेल में बताइए, कौन संत का क्या डिटेल?
तो ये जो मामला है वो 2013 का मामला है। 12/12/2012 को एक न्यूज़ टेलीकास्ट हुई गई। उन्होंने अपने घर में उनकी प्रथा थी, उन्होंने अपने घर में संत श्री आसाराम जी बापूजी को बुलाया था, जो उनके धर्म गुरु थे। और जैसे गुरुओं का आदान प्रदान, भारत संस्कृति जो है वो गुरुओं का देश कहलाया जाता है, संतों महात्माओं का देश कहलाया जाता है। उनकी अपनी आस्था का विषय था और वो उनकी पूजा कर रहे थे या फिर उनके साथ बैठकर थोड़ा सा सत्संग का माहौल चल रहा था। परंतु उस न्यूज़ को क्या टेलीकास्ट करके दिखाया जाता है, ये जो बेटी के सर पर आशीर्वाद रखा जा रहा है, ये आशीर्वाद नहीं रखा जा रहा, बल्कि उसका अभी अंदर जाकर उसका बलात्कार करेंगे वो संत। मेरे को एक बात बताइए, ये मेरा पर्सनल विषय है कि मैं बर्थडे सेलिब्रेट कर रही हूँ या अपने घर में संत को बुला रही हूँ या डिस्को डांस कर रही हूँ, इसको एक प्राइम टाइम पर डिफरेंट डिफरेंट चैनल्स पे ऑन एयर करना क्या मेरे जो मौलिक अधिकार हैं, मेरे जो फंडामेंटल राइट्स हैं, उनका हनन नहीं है? परंतु इस बात पे इतनी बारी ऑन एयर किया गया कि उसको दिल्ली छोड़कर अहमदाबाद शिफ्ट होना पड़ा, क्योंकि जब वो सुबह बाहर निकली तो उसको बोला गया तुम तो वैश्या हो, तुम्हारे माँ बाप तो इस तरह से बिजनेस करते हैं, धंधा करते हैं, हमें तो पता नहीं था। उसको पीछे मुड़कर बैठना, उसके माता पिता को एक नॉर्मल व्यवहार में लाइफ जीनी मुश्किल हो गई, एक सब्जी लेने में, बाहर निकलने में और जो विगत अपनी जो परिस्थितियाँ थी उन्हें कैरी करने में इतना मुश्किल हुआ, क्योंकि ये जो समाज है, हिंदू समाज जो है, वो पहले अगर उंगली उठती है तो लड़की पर उंगली उठती है। तो मैं बात करना चाहती हूँ कि क्यों नहीं खट्टर सरकार जो है वो इस बात पे संज्ञान ले रही है कि एक बच्चे की इज्जत को जब तार तार किया गया है, सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर्स हुए हैं, उसका नाम चार्जशीट पर आया गया है, तो इंक्वायरी के लिए क्यों नहीं बुलाया जा रहा है?
एफएसएल जांच। अच्छा, कार्रवाई की बात करें, अब तो क्या क्या कार्रवाई हुई पूरे मामले में?
जो सीडी की एफएसएल जांच हुई तो उसमें।
मैंने आपको ये बताया है कि मामला जो था वो बहुत ही एक इम्पॉर्टेंट पार्टी, एक रसूखदार पार्टी होने के कारण बंद कराया गया, लेकिन हमने प्रोटेस्ट पिटीशन इसकी डाली। 2015 में जब ये मामला बंद हुआ, 2017 में हमने इसकी प्रोटेस्ट पिटीशन डाली, जिसे चंडीगढ़ हाई कोर्ट ने संज्ञान लिया और माना कि इस मामले को खुला जाना चाहिए। प्राइमा फेसाई जो इन्वेस्टिगेशन है इस केस में बनती है, क्योंकि इस केस में दीपक चौरसिया ने अपने स्क्वैशिंग ऑफ एफआईआर का एप्लीकेशन लगाया था इलाहाबाद हाई कोर्ट में, जो कि रिजेक्ट हुआ था। और रिजेक्ट होने के बाद ये केस दोबारा से चंडीगढ़ हाई कोर्ट में ओपन होता है और उसके बाद सारे कमिश्नर ऑफ पुलिस को, जो गुड़गांव के कमिश्नर ऑफ पुलिस को ऑर्डर होते हैं कि जल्दी से जल्दी इस कार्य में कार्यवाही की जाए।
मामला एक छोटी बच्ची की अर्थों का खिलवाड़ का है। उस बच्ची का कोई दोष नहीं है। वो एक नाबालिग बच्ची थी, आज वो बालिग हो चुकी है, 8 साल हो चुके हैं इस केस को, लेकिन पुलिस कोई एक्शन नहीं ले रही है।
और उसने अपनी स्टेटस रिपोर्ट को सबमिट किया और पूरा बताया गया कि इस तरह से गलती है और नाम जो है एड ऑन हुए।
इसलिए हम सब यहाँ सब इकट्ठे हुए हैं। हम उस छोटी बच्ची के लिए जस्टिस चाहते हैं।
फिर उसके बाद एफएसएल जांच की मांग हुई कि जिस मोबाइल से शूटअप बना है, क्या वो मोबाइल जो है वो सही था, वो जो था ब्लर्ड तो नहीं था, उसको हैंग तो नहीं किया गया था।
आज वो बच्ची बड़ी हो चुकी है, लेकिन सोसाइटी में वो अपना चेहरा नहीं दिखा सकती, क्योंकि दीपक चौरसिया, इसे आप अच्छे से देख लीजिए, ये व्यक्ति जो देश का एक जाना माना पत्रकार है, लेकिन इसने उस बच्ची के साथ ऐसा खिलवाड़ किया कि आज वो अपना चेहरा दिखाने के लिए भी तरस जाती है।
मोबाइल की जो रिपोर्ट थी वो हमारे फेवर में आई, ये एफएसएल जांच हमारे फेवर में आती है, दीपक चौरसिया का नाम आता है, स्टेटस रिपोर्ट आती है। अब आज वो इस पड़ाव पे आ चुका है कि उस पर इन्वेस्टिगेशन के लिए उसे पालम विहार पुलिस स्टेशन में बुलाया जाता है और बोला जाता है कि आपके खिलाफ ये ऑर्डर्स हुए हैं, तो बताइए आपका क्या कहना है।
सोसाइटी उसके ऊपर क्वेश्चन मार्किंग करके देखती है। तो हम इस छोटी बच्ची के लिए न्याय मांगने के लिए यहाँ इकट्ठे हुए हैं। पिछले 8 सालों से ये केस गुरुग्राम में चल रहा है, बट गुरुग्राम की पुलिस इस दीपक चौरसिया, जिसे मैं चोर कहती हूँ, पत्रकारिता के नाम पे कलंक कहती हूँ, ऐसा व्यक्ति जो एक हमारे देश में जहाँ महिलाओं का सम्मान होता है।
इतना बड़ा जो पत्रकार है, जो कि आस्थाओं की दुहाई देता है, जो कि चरित्र हंकनों की दुहाई देता है, जब उसके खिलाफ ऑर्डर होते हैं तो झल्ला कर पुलिस स्टेशन से उठता है और बोलता है मैं इस पुलिस स्टेशन की इंक्वायरी में सम्मिलित नहीं होना चाहता।
एक और 180 CRPC की जो धारा है उस पर ऐड की जाती है कि पुलिस इंक्वायरी को इन्होंने जो है अच्छे से कॉपरेट नहीं किया है, ना ही उसने उन पेपर्स को साइन किया है कि I have come for the investigation.
ये छोटी बच्चियों का अपमान करता है सिर्फ अपने आप को हाईलाइट करने के लिए, अपनी न्यूज़ को हाईलाइट करने के लिए। क्या उसे कुछ और नहीं मिला अपने आप को हाईलाइट करने के लिए? दूसरी छोटी बच्ची को इस पर्पज के लिए चुना।
तो मैं पूछना चाहती हूँ, जो कि दूसरों का एक कोर्ट बनाकर दूसरों की जो है उनके लिए चरित्रांकन कर रहा होता है, जब उस पर सिर्फ एक आरोप ही लगते हैं तो वो इस तरह से उठकर जाने में अपनी बहुत समझदारी को मानता है, और क्यों नहीं वो इंक्वायरी के लिए आते हैं और बोलते हैं कि मेरी इंक्वायरी कीजिए, दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा।
हम लोग यहाँ सब इकट्ठे हुए हैं, उस छोटी बच्ची को जल्दी से जल्दी न्याय मिले और उसका भविष्य भी उज्जवल बने। 8 साल पहले 2012 में इस बच्ची के घर में इनके धर्म गुरु आए थे, उसका बर्थडे था, उसने
तो आगे की कार्रवाई में क्या दिक्कत है, जिम्मेदार कौन है आगे की कार्रवाई जो नहीं बढ़ रही है, क्या मानते हैं?
अब आप देख सकते हैं कि जब नाम जो है इतने बड़े बड़े चैनल्स का है, जो लड़ाई चल रही है सुप्रीम कोर्ट से मामला खुलने के बाद भी हमने बहुत ही प्रख्यात लॉयर के के मनन जी को इस केस के लिए रखा है, क्योंकि एक छोटा मोटा लॉयर जो होगा वो इस केस के लिए एक फेस वैल्यू हमारे कोर्ट्स में चलती है।
अपने धर्मगुरु को इनवाइट किया और उन्होंने उस बच्चे से मिलकर आशीर्वाद दिया। लेकिन दीपक चौरसिया ने उसके साथ बंदे को अपना इशू बनाया, अपना इशू बनाया और उसको हाईलाइट किया। इस तरह से ढूंढ ढूंढ के हाईलाइट किया गया कि लोग उसका रेप हो चुका है, बट ऐसा कुछ नहीं हुआ।
उस कारण ही हम चाहते हैं कि इस लड़की को जल्दी से जल्दी न्याय मिले।
उसकी फैमिली ने भी बोला ऐसा कुछ नहीं हुआ, लेकिन दीपक चौरसिया ने इस मैटर को इतना खींचा कि आज वो मैटर पुलिस तक जा चुका है, उसके अगेंस्ट FIR launch हो चुकी है, लेकिन फिर भी गुरुग्राम की पुलिस उसको अरेस्ट नहीं कर रही है।
परंतु FSL की जांच हो गई, वो भी हमारे फेवर में आई, उसके बाद कोर्ट में आए, उनका नाम आया, उसके बाद उसे इन्वेस्टिगेशन के लिए बुलाया गया, परंतु मैटर जो है वो खिंचता जा रहा है, खिंचता 2013 से एक मामला है, आज 2021 होने को आ रहा है। परंतु मेरा प्रश्न सिर्फ इतना है कि delayed justice is a denied justice.
क्यों नहीं कर रही है? Because Deepak Chaurasia के साथ पॉलिटिकल पर्सनैलिटीज हैं, पॉलिटिकल पर्सनैलिटीज उसको मनी प्रोवाइड करते हैं, उनके जर्नलिस्ट इसके थ्रू ये मैटर वहीं का वहीं दबा हुआ है।
कब आप जस्टिस देंगे? कब जो है पुलिस जो है अपने रुतबे से काम करके अरेस्ट करने के लिए जाएगी? पुलिस के पास पूरी पावर है कि अगर किसी के खिलाफ पॉक्सो का मामला है और वो इंक्वायरी में भी अपना एसिमिलेट नहीं कर रहा है तो police can go and arrest that person. Why the police is not coming and arresting that person? और क्यों नहीं उससे पूछताछ हो रही है? ये है कमियां इस एस्टेब्लिशमेंट की, इस प्रशासन की, जिसको मैं आपके सामने रखना चाहती हूँ और बोलना चाहती हूँ कि आज इस समय हर किसी को अपनी एक कार्य, अपनी कार्य भूमिका, अकाउंटेबिलिटी को समझने की जरूरत है, जो नहीं समझी जा रही।